हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे MTC vs AGR के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे केरला चैंपियनशिप का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की team plus weather news plus investment कैसे करनी है और कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो, तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है टेलीग्राम का। तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखना। बाकी एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना, उससे पहले जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। सही तरीका सिर्फ एक ही है कि लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है टेलीग्राम का। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। फर्स्ट ऑफ ऑल बात किया जाए जो वेन्यू रहने वाला है सेम ग्राउंड है, सनातन धर्म Cricket ग्राउंड केरला। वेदर के बारे में बात की जाए तो आज वाले मैच में भी रेन के चांसेस बताए जा रहे हैं, तो इसलिए डेफिनेटली नौ बजे तक अगर टॉस नहीं होता है तो मैं बोलूँगा कि आपको ग्रैंड लीग पे ही फोकस रखना। और बाई चांस, क्योंकि आपको पता है दिन वाले मैचेस कई बार हो जाते हैं और अगर थोड़ा मैच होता है बाद में डिले होता है और हो जाता है तो फिर एक नौ या दस ओवर के आसपास आपको मैच देखने को मिल सकता है। तो एक छोटा मैच होगा तो इसलिए बोलूँगा छोटा मैच होगा तो रिस्की रहेगा। तो नौ बजे के बाद अगर मैच डेडलाइन डेडलाइन एक्सटेंड होती है, टॉस नहीं होता नौ बजे तक, तो डेफिनेटली एक छोटा मैच होगा या फिर अबेंडेंड हो सकता है। तो उस केस में आप इन्वेस्टमेंट को ज़्यादा मत करना। नौ बजे से पहले ही आ, अगर टॉस हो जाता है और तो डेफिनेटली यहाँ पे फिर आप मैच में मीडियम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। बाकी टीम कौन सी जीतेगी, डेफिनेटली यहाँ पे दोनों ही टीम इक्वली है, बट कहीं ना कहीं देखा जाए तो आप थोड़ा सा फेवर कर सकते हो यहाँ पे AGR की टीम को। बट यहाँ पे AGR की टीम में लास्ट मैच में जो बड़े बड़े प्लेयर्स थे वो नहीं खेले थे, तो वही बात है टॉस के बाद देखने को मिलता है कि अगर टीम AGR के बड़े प्लेयर खेलते हैं वापस तो डेफिनेटली उनकी टीम स्ट्रांग रहेगी, अदरवाइज MTC की स्ट्रांग रहेगी। बाकी अगर बात किया तो MTC के बारे में बात किया तो MTC की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में कितने मैचेस खेले आप देख सकते हो, हर मैच का स्कोर, कितने मैच टीम ने विन करे हैं। स्टार्टिंग के लगातार पांच मैच विन करे, फिर एक मैच हारे, फिर इन्होंने फिर एक और मैच विन करा, तो सिर्फ दो ही मैच अभी तक हारे हैं, बाकी छः मैच विन करे हैं और एक मैच अबेंडेंड हो गया। हर मैच में टीम ने क्या स्कोर किया आप ये चेकआउट कर सकते हो। टीम ने दो बार डेढ़ सौ से ऊपर स्कोर किया है MTC की। बाकी अगर बात किया तो विकेट लॉस और विकेट टेकन, ये विकेट लॉस का मतलब है कितने विकेट्स खोए आप काउंट कर सकते हो। ये टोटल 46 विकेट्स यहाँ पे खोए हैं इन्होंने आठ नौ मैचेस में, और बॉलर्स ने चौवन विकेट्स लिए इनके।
बाकी जब कंपेयर करोगे इसको AGR की टीम से तो आपकी हेल्प हो जाएगी। बाकी इनके लिए पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी, विष्णुराज ओपनिंग करने आएगा। विष्णुराज ने डेफिनेटली यहाँ पे अच्छा बैट्समैन रहा है, प्लस विकेट कीपर है तो कैचिंग स्टंपिंग के भी पॉइंट देगा। एक हाफ सेंचुरी करी है और दो बार चालीस के ऊपर स्कोर किया, बाकी बीस से ऊपर कॉन्टिन्यूसली स्कोर कर रहा है, विकेट कीपर है, टीम में जरूर इंपॉर्टेंट बनता है और ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। बाकी रोहन कुन्नमोल बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। पहले मैच की वीडियो से कहते हुए आ रहा हूँ जब इसको लोग ले भी नहीं रहे थे और अभी तक देख पा रहे हो कि चार हाफ सेंचुरी कर चुका है इस सीजन में, तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए one of the best pick है। या तो आप देख पा रहे हो कि या तो Rohan Kunnummal direct half century मार रहा है या तो फिर दस से पहले आउट हो रहा है। तो वही है कि या तो अर्श पे या तो फर्श पे, या डायरेक्ट बड़ी इनिंग खेल रहा है या फिर थोड़ा जल्दी आउट हो रहा है। बट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक है। बाकी कृष्णा प्रसाद ने भी कॉन्टिन्यूसली बड़ी इनिंग तो खेली नहीं, बट बीस और तीस के बीच स्कोर कर रहा है कॉन्टिन्यूसली, किसी मैच में उनतीस, सत्ताईस, छब्बीस, पच्चीस, तो ले सकते हो, बैटिंग सेक्शन अवेलेबल है। बाकी पन, पलम अनफल आप लोग इंपॉर्टेंट बनेगा क्योंकि बैटिंग के बाद बॉलिंग भी कर रहा है और अभी तक आठ विकेट ले चुका है, तीन विकेट यहाँ, तीन विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ। बाकी लास्ट मैच में छब्बीस रन की अच्छी इनिंग्स भी खेली, तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा। बैटिंग सेक्शन में आपको दिया हुआ इंपॉर्टेंट बनेगा। अनंत कृष्णन ने सिर्फ पहले मैच में और एक लास्ट मैच में थर्टी सेवन स्कोर किया, उसके अलावा देखा है कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं है, तो इग्नोर करोगे तो बेटर रहेगा। बाकी सिजोमन जोसेफ ये भी केरला के लिए स्टेट लेवल पे खेलता है और बहुत बढ़िया प्लेयर है। अभी तक उतनी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आया जितना बड़ा नाम है, जितनी इसकी कैपेबिलिटी है, बट स्टिल बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। तीन से चार ओवर एक्सपेक्टेड और बैटिंग से पंद्रह बीस तीस रन भी कर सकता है, तो आप टीम में जरूर लेना ऑलराउंडर में, और इवन आप चाहो तो वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। बाकी प्रशांत पद्मानंद के बारे में बात किया है तो पूरे टूर्नामेंट में पहला मैच खेला कल, बट सिर्फ बैटिंग बैटिंग कर पाई टीम, बॉलिंग नहीं कर पाए क्योंकि मैच अबेंडेंड हो गया था, तो सत्ताईस रन मारे थे यहाँ पे और ये दो हज़ार अट्ठारह में स्टेट लेवल पे खेला था, तो आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। वी चंद्रन ने भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग करी टीम के लिए यहाँ पे, अगर आप चेकआउट कर पाओगे तो विकेट्स काफ़ी निकाले टीम के लिए यहाँ पे, दस विकेट के आसपास निकाल चुका है, तीन से चार ओवर एक्सपेक्टेड है, तो ले सकते हो टीम में। बट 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 मैं यहाँ पे फजिल फनूस के साथ जाऊँगा क्योंकि फजिल फनूस भले ही लास्ट चार पाँच मैच से विकेट नहीं मिल रहे हो, बट मैं बोलूँगा कि बहुत ही ब्रिलियंट बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है, बट वही है कि थोड़ा फॉर्म टच में नहीं है, बट एक्सपेक्टेड है कि जैसे कि इस मैच में चार विकेट निकाले वो किसी मैच में निकाल सकता है। मैं यहाँ पे फजिल फनूस का जाऊँगा। साथ ही साथ ये स्टेट लेवल का प्लेयर है, केरला के लिए स्टेट लेवल पे खेलता है। सेम विश्वेश्वरन सुरेश भी स्टेट लेवल पे खेलता है, सुरेश का भी इतना अच्छा सीजन नहीं रहा है, बट स्टिल अगर आपको ट्राई करना है तो इसको ग्रैंड लीग में करना है, स्मॉल लीग के लिए सेफ नहीं है। गोकुल गोपीनाथ इनकी टीम का सबसे बेस्ट और सक्सेसफुल बॉलर अभी तक रहा है और अभी तक बहुत अच्छी बॉलिंग टीम के लिए यहाँ पे करी है और आप देखोगे तो अभी तेरह विकेट के आसपास ले चुका है, तो इसको डेफिनेटली टीम में लेना, स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग दोनों में। डेथ ओवर्स में पंद्रह से बीस ओवर के बीच में फरीद फनूस और गोपीनाथ बॉलिंग करते जरूर नजर आ सकते हैं।
बाकी बेंच में जो प्लेयर उनके स्टैट्स आप यहाँ से ले सकते हो। इसमें से अगर आप देखोगे तो ऑस्कर ने कुछ खास कंट्रीब्यूशन किया नहीं, एक मैच छत्तीस रन मारे हैं। भरत सूर्य फ्लॉप रहा है, सिर्फ तैंतीस रन मारे एक मैच में। के के जियास ने दो ओवर एक विकेट, तीन ओवर एक विकेट। बाकी इन प्लेयर को अभी तक मौका नहीं मिला। बाकी इनके स्टैट्स आप चेकआउट कर सकते हो अगर इनमें से कोई प्लेइंग इलेवन में आता है। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो विष्णुराज, रोहन कुनुमल, परम अल्फल, सीजोमोन जोसेफ, फजिल फनूस, गोकुल गोपीनाथ और चंद्रन को टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो यहाँ पे अपनी टीम में। बाकी AGR के बारे में बात करें तो AGR की टीम के बारे में बात किया तो AGR की टीम ने सोफा टूर्नामेंट देखोगे तो काफ़ी कंसिस्टेंटली परफॉर्म करा है। ये भी सिर्फ दो ही मैच हारे हैं और पाँच मैच विन कर रहे हैं, बट यहाँ पे टीम काफ़ी अच्छी है। एक बार दो सौ से ऊपर स्कोर किया है और डेढ़ सौ के ऊपर दो बार किया है। और ध्यान रखना इनके बयालीस विकेट खोए हैं, उन्होंने सैंतालीस विकेट लिए हैं बॉलर्स ने जस्ट सात मैचेस में, ठीक है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे विष्णु बाबू आपको ओपनिंग करते हुए नजर आने वाला है। और ध्यान रखना लास्ट वाले मैच में इनके बड़े बड़े नाम नहीं खेले, जैसे कि अखिल एमएस नहीं खेला था, मनु कृष्ण नहीं खेला था, बसील एनपी नहीं खेला था। तो आई थिंक अगर ये नहीं खेलते तो फिर डेफिनेटली यहाँ पे जो दूसरी टीम है MTC की वो स्ट्रॉन्ग रहेगी। अगर ये वापस आते तो इनकी टीम स्ट्रॉन्ग रहेगी। और इनका सबसे बड़ा प्लेयर सचिन बेबी स्टार्टिंग के तीन मैच के बाद नहीं खेला, जो कि आपको पता है Ipl तक खेल चुका है आरसीबी के लिए लास्ट सीजन में, तो बहुत बढ़िया प्लेयर है। अगर ये आता तो फिर तो शायद वन साइड विन करवा देगा। बाकी पहले तीन मैच के बाद नहीं खेल रहा तो इसको इग्नोर करेंगे। बाकी इनकी टीम में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर ये होते तो डेफिनेटली इनकी टीम स्ट्रांग रहेगी। विष्णु बाबू आ, कल वाले मैच में कैप्टनसी इनके लिए कर रहा था, ओपनिंग कर रहा है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर रहा है। बैटिंग से फिलहाल फ्लॉप रहा है, पर बॉलिंग से कभी दो ओवर तो कभी तीन ओवर तो कभी चार ओवर कर रहा है और लास्ट मैच में एक विकेट भी लिया, तो टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे बैटिंग सेक्शन अवेलेबल, आपको ऑलराउंडर मिल रहा है एक तरीका विष्णु बाबू, बट अच्छे टच में नहीं है। बाकी अब अगर बात की जाए तो यहाँ पे वैशक चंद्रन आपको ऑलराउंडर नजर आएगा, बट दिक्कत यही है कि किसी मैच में बॉलिंग करता है किसी में नहीं करता है। और अच्छी इनिंग जो खेली है उसमें अठहत्तर रन मारे और एक मैच में दो विकेट लिए हैं, तो ऑलराउंडर में ले सकते हो, बोल सकते हो कि पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेता है, तो इसलिए आप जरूर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग दोनों में। बाकी अर्जुन एक इनका विकेट कीपर है जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में, दो हाफ सेंचुरी लगातार कर चुका है, तीस बत्तीस रन तो ऑलमोस्ट तीस के ऊपर तो ऑलमोस्ट कंसिस्टेंटली स्कोर कर रहा है, तो अपनी टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो, इवन वाइस कैप्टनसी भी ले सकते हो। बाकी अखिल एमएस के बारे में बात किया, टीम का कैप्टन रहने वाला है, एक हाफ सेंचुरी कर चुका है, एक में उनतीस एक में छब्बीस मारे हैं। बाकी बॉलिंग से देखोगे तो लास्ट तीन मैच लगातार दो दो विकेट लिया और छः विकेट निकाल चुका, तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए one of the best pick रहेगा अखिल एमएस। मोहम्मद शानू ने सिर्फ एक मैच में अच्छी बैटिंग करी जहां बाईस रन मारे, इसके अलावा कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं रहा तो इग्नोर करेंगे। मनु कृष्णन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रह सकता है बॉलिंग सेक्शन में। अगर स्मॉल लीग में नहीं ट्राई करते तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है और अभी तक सोफार पाँच विकेट निकाल चुका है।
सुदेशन मिथुन को मैं टीम में जरूर लूंगा, इवन वाइस कैप्टनसी के लिए भी रिकमेंड करूंगा। सबसे बड़ा रीजन क्या है कि ये राजस्थान रॉयल्स के लिए Ipl खेल चुका है, तो इंपॉर्टेंट आपके लिए रह सकते हैं यहाँ पे सुदेशन मिथुन। और अभी तक दस विकेट के आसपास टीम के लिए निकाल चुका है और बहुत ही कंसिस्टेंट विकेट टेकर बॉलर रहा है और आपको तीन से पूरे चार ओवर डालते हुए नजर आएगा। अखिल के जी ऑलराउंडर नजर आएगा, बॉलिंग कर रहा है बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसलिए थोड़ा इग्नोर करोगे तो बेटर रहेगा। बाकी बसील एम भी बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर है और कंटिन्यूसली विकेट टीम के लिए निकाल रहा है, सात विकेट निकाल चुका पांच मैच में, बहुत अच्छा मीडियम फास्ट बॉलर है, डेथ ओवर से बॉलिंग करता है। बाकी बेंच पे देख सकते हो हर प्लेयर को मौका मिला है। मंसूर केएल कल वाला मैच खेला जहां नौ रन मारे, अनु ने सत्ताईस रन मारे, फिलिप ने एक ओवर बॉलिंग करी जहां कोई विकेट नहीं मिला, सचिन बेबी ने नहीं खेल रहा पहले मैच के बाद, और कल वाले मैच में यहाँ पे अनु ने इनके लिए ओपनिंग की थी टीम के लिए, सिर्फ एक ही मैच अभी तक खेला है। बाकी सचिन मोहन के बारे में अगर बात की जाए तो अगर ये आता प्लेइंग इलेवन में तो ओपनिंग करेगा और फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है, अच्छा बैट्समैन है, बीस पच्चीस तीस रन कर सकता है। बाकी हर प्लेयर के स्टैट्स चेकआउट कर सकते हो जिसको मौका मिला है, इनमें से कितना कोई खास नहीं है एक्सेप्ट सचिन बेबी और यहाँ पे मोहन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है इन दोनों में से अगर कोई बैटिंग में आता है तो ठीक है। तो आप ये स्टैट्स चेक कर सकते हो। बाकी फिलहाल विशाख एस को लास्ट मैच में मौका मिला जहाँ चार ओवर में तीन विकेट लिए, सिर्फ एक ही मैच खेला है, तो काफ़ी चेंजेस कल वाले मैच में टीम ने किए थे, तो इसलिए थोड़ा अगर इनके टीम बाहर वापस बड़े प्लेयर को बिठाती है तो फिर इनकी टीम थोड़ी वीक हो जाएगी। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरे लिए यहाँ पे definitely Chandran, A K, M S, grand league में मनु कृष्णन, बाकी स्मॉल लीग में मिथुन और बसिल एनपी को ट्राई कर लेना। फिलहाल मैं आपको एक ही स्मॉल लीग की टीम और एक ही ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ, बाकी दो ग्रैंड लीग की टीम दे सकता हूँ मैं आपको आफ्टर टॉस, तो डेफिनेटली ध्यान रख के चलना। बाकी एक ही स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ क्योंकि टीम कुछ भी बैटिंग ऑर्डर खिला सकते, लास्ट बैट प्लेइंग इलेवन खिला सकते हैं लास्ट मैच की तरह AGR की, और यहाँ पे मेरी टीम जो स्मॉल लीग की रहेगी वो ये रह सकती है। इसमें एक आधा चेंज कर सकते हो, बाकी सेम टीम को आप किसी भी अदर ऐप में लगा सकते हो क्योंकि कुछ रीजंस की वजह से कई ऐप्स को हम वीडियोस में शो नहीं कर सकते, बट हम लास्ट दो साल से इस ऐप में खेल रहे हैं और रेगुलरली हमने विन करा है, तो आप भी इस ऐप में खेल सकते हो। इसका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और रेफर कोड भी, रेफर कोड रहेगा आपके लिए doctor D O C T O R. एक तो आपको बोनस मिल जाएगा रेफर कोड बोनस डालते, रेफर कोड डालते हुए, और आप हमारे पैनल में ऐड हो जाओगे Fantasy Doctor को, जिसमें आपको फ्यूचर में कोई ऐप में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम रहेगी, इसमें ज़्यादा चेंज कर सकते हैं। विकेट कीपिंग में दोनों ही इंपॉर्टेंट है, अच्छी फॉर्म में, तो दोनों को मिस मत करना। मैंने कुन्नुमल को लिया है, अनफल ऑलराउंडर है और बाबू भी opening plus part time bowling कर रहा है, नहीं तो आप प्रसाद को ले सकते हो। मोहन अगर आएगा तो मोहन के साथ जाऊंगा मैं, तो ये कुछ चेंजेस मैं कर सकता हूँ, ठीक है। बाकी मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे मैं गया सिजोमन जोसेफ के साथ, सचिन बेबी नहीं खेल रहा है तो पहले मैच दो तीन मैच का तो इसको इग्नोर करेंगे। वी चंदन के साथ जा सकते हो, बट ये कभी बॉलिंग करता है कभी नहीं करता, ये थोड़ी कन्फ्यूजन बनी रहती है, बट ओपनिंग कर रहा है टीम में ले सकते हो, सेफ ऑप्शन रहेगा। अखिल केजी को ट्राई करना है तो ग्रैंड लीग में ही करना, बॉलिंग कर रहा है तीन से चार ओवर।
बाकी मैंने लिया फनूस को, यहाँ पे अखिल एम एस को, मिधुन को, बसील एनपी को, गोपीनाथ को। आप जरूर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बसील एनपी की जगह आप चंद्रन के साथ जा सकते हो, तो ये कलर चेंज कर सकते हो आप। वी चंद्रन को प्रेफर कर सकते हो यहाँ पे फनूस की जगह। तो ये आप कुछ एक दो चेंजेस कर सकते हो। वी चंद्रन, दोनों ही वी चंद्रन को ट्राई कर सकते हो, जो कि एक opening plus part time bowler है, और वी चंद्रन जो यहाँ पे है M S M T C का बॉलर। बाकी सुरेश ग्रैंड लीग और मनु कृष्ण पे स्पेशल नजरें बनाए रखना, आपको गेम चेंजर प्लेयर बन सकता है। बाकी मैंने कैप्टनसी दी है यहाँ पे अखिल एम एस को वाइस कैप्टनसी में देख के जा रहा हूँ यहाँ पे रोहन कुन्नुमल को। आपके वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी का जो ऑप्शन रहने वाला है उसमें एक और है जिसमें सुदेशन मिधुन, सीजोमोन जोसेफ और इनमें विकेट कीपिंग मैन के लिए अच्छी बैटिंग कर रहे हैं यहाँ पे ए अर्जुन, तो उनको ट्राई कर सकते हो। ये मेरी ग्रैंड लीग की बहुत ही ज़्यादा रिस्की टीम रहने वाली, ध्यान रख के चलना। तो ये रिस्की टीम आपके लिए बन सकती है ग्रैंड लीग की। बाकी फाइनल टीम जो होगी मैं आफ्टर से आपको टेलीग्राम पे दूंगा, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी दबा देना ताकि नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले जब भी वीडियो अपलोड करूँ। और मिलते हैं फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।